हेलो गाइस, तो आ चुके हैं हम एक नई वीडियो लेके। ये कोई नॉर्मल स्टडी मटेरियल की वीडियो नहीं है, ये एक फन फैक्ट की वीडियो है। एक बेसिकली मैं एक कहानी सुनाने वाला हूँ आपको, जो कि बहुत रिलेवेंट है इकोनॉमिक्स की स्टडी के लिए, क्योंकि जैसे हम नाइन्थ और टेंथ में इकोनॉमिक्स हमारे सोशल में जुड़ चुका है, फर्दर कॉमर्स स्ट्रीम के बच्चों को भी इलेवेंथ ट्वेल्थ में इकोनॉमिक्स लेना है, तो ये कहानी बहुत रिलेवेंट है कि आपको बेसिक इकोनॉमिक्स का मतलब समझ में आ जाए। बहुत आसान कहानी है, बहुत आसान शब्दों में समझाने की कोशिश करूंगा। बेसिकली ये कहानी हमें हमारे सर जिशान सर ने समझाई थी, उन्हीं की बदौलत मैं आज आपके सामने ये वीडियो लेके आ पा रहा हूँ। उन्हीं को पूरी क्रेडिट्स मिलते हैं इस वीडियो के। तो चलिए इस कहानी को स्टार्ट कैसे करते हैं। एक महाशय थे keynes, इस कहानी को बेसिक बोला भी जाता है keynes theory. देखिए, नाइन्थ की क्लास में हमने ये पढ़ा है the great economic depression U S A में जो आया था। आप हिटलर वाले चैप्टर में इसे पढ़ते हैं, the great economic depression. हुआ क्या था इस ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन में, जो यूएसए का वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज था, जो कि हम कहते हैं स्टॉक एक्सचेंज था, वो पूरी तरह से क्रैश हो गया था। क्रैश होने का मतलब है लोगों ने अपने शेयर्स वापस निकालने लग गए। एक दिन में करीबन चौदह मिलियन शेयर्स वापस निकाले गए थे लोगों के। तो इससे वो वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज पूरा क्रैश हो गया, पूरा क्रैश हो गया। ठीक है, अब इससे क्या हुआ, लोगों ने जो पैसा था ना, जो इन्वेस्ट करके रखा था, कहाँ इन्वेस्ट किया था, स्टॉक मार्केट में। वो इन्वेस्ट किया हुआ पैसा वापस अपने घरों में रखना चालू कर दिया, अपनी सेविंग्स करने लग गए बेसिकली। ठीक है, ये करने लग गए लोग। अब इससे इकोनॉमी को कैसे नुकसान हुआ, क्या होता है बच्चों, देखो, जब भी हम जब पैसा कमाते हैं उसे खर्चा करते हैं ना, तो इकोनॉमी से प्रोग्रेस करती है। कैसे? अगर हम खर्चा नहीं करेंगे, हम लोगों के प्रोडक्ट्स को नहीं खरीदेंगे ना, तो होगा क्या, दूसरे जो भी सप्लायर्स हैं, जो भी सामान बनाते हैं, वो चीजें बना नहीं पाएंगे। उन्हें लगेगा कोई खरीदने वाला ही नहीं है तो हम क्यों बनाए। सेम हालत यूएसए में हो गई थी ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन में। लोगों की इनकम कम हो गई थी, लोगों की इनकम कम हो गई थी, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़े जा रही थी, क्योंकि लोग खर्चा ही नहीं कर रहे ना, तो कुछ हो रहा है। पॉवर्टी, गरीबी, वो भी बढ़ने लग गई, लोगों के बिजनेस शटडाउन हो गए थे। ये सब हुआ था, हमने ये पढ़ा था, बिजनेस शटडाउन हो गए। ठीक है, तो ये कुछ चार पांच कारण की वजह से इकोनॉमी पूरी तरह से फेल हो गई। इकोनॉमी में हालत कैसी हो गई, पूरा डिप्रेशन है। कोई लोग बाहर सामान ही नहीं खरीद रहे, लोगों के पास जो भी सप्लायर्स हैं, जो भी सामान बनाते हैं, वो अपने सामान बेच ही नहीं पा रहे, लोग खरीद ही नहीं रहे। ठीक है, तो ये तो बेसिक सी चीज थी जो ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन में हुआ था, ये आप सबको पता है। अब keynes theory पे अपन थोड़ी सी नजर करते हैं। देखिए, एक जो इकोनॉमी होती है ना बच्चों, एक जो भी इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था जिसे हम कहते हैं, उसके दो बच्चे होते हैं। कितने बच्चे होते हैं? दो बच्चे होते हैं। पहले बच्चे का नाम है कंज्यूमर। क्या नाम है? कंज्यूमर। दूसरे बच्चे का नाम है प्रोड्यूसर, और इसको हम ये भी बोल सकते हैं सप्लायर, और इसे हम कस्टमर बोल सकते हैं। एक ही बात है, बेसिक आपको समझ में आना चाहिए। इकोनॉमी के दो बच्चे हैं, पहला है कंज्यूमर, दूसरा है कस्टमर। सॉरी, पहला है कंज्यूमर, दूसरा है प्रोड्यूसर। ये दो बच्चे हैं इकोनॉमी के। सम, समझाता हूं आपको, सबको पता है कंज्यूमर कौन है या कस्टमर कौन है। अपन लोग हैं जो भी प्रोडक्ट्स को खरीदते हैं। प्रोड्यूसर वही जो सामान बनाता है, जो सप्लाई करते हैं चीजों को, जो भी आज भी मार्केट में गुड्स बन रहे हैं वो इन्हीं के बदौलत आ रहे हैं, और इनके गुड्स को हम खरीदते हैं। अगर हम इनका सामान नहीं खरीदने लग जाए तो इनका नुकसान है कि ये किसको बेचेंगे, सिर्फ अपने को। तो ये बेसिक है। अब इकोनॉमी क्या कहती है भैया? इकोनॉमी का सिंपल सा फंडा है। इकोनॉमी ये कहती है यार देखो, अगर तुम खुश हो, अगर कंज्यूमर साहब खुश हैं और प्रोड्यूसर दुखी है, अगर कंज्यूमर खुश है प्रोड्यूसर दुखी है, तो भी इकोनॉमी बेकार है, तो भी ये सिचुएशन खराब है। और अगर प्रोड्यूसर खुश है और कंज्यूमर दुखी है तो भी ये सिचुएशन बेकार है। तो इकोनॉमी को दोनों ही नहीं चाहिए ये चीजें। इकोनॉमी का सिंपल फंडा है। इकोनॉमी क्या कहती है कि यार जब दोनों खुश होंगे ना, जब दोनों खुश होंगे ना तो तभी मैं खुश होंगी। ये कहती है हमारी इकोनॉमी। जब दोनों खुश होंगे तो इकोनॉमी खुश, तो सबका वेलफेयर हो रहा है, सबके पास अच्छी आमदनी है, सबके पास एम्प्लॉयमेंट है, पॉवर्टी कम चल रही है, बढ़िया सा सिचुएशन है, खुशहाली का माहौल है पूरे वर्ल्ड में, इकोनॉमी में, जो भी पर्टिकुलर कंट्री की। पर ये इकोनॉमी दुखी कैसे होती है या खुश कैसे होगी, ये भी सोचने वाली बात है। देखो बच्चों, एक टर्म होती है डिमांड और सप्लाई। ये कोई हाईटेक बात नहीं है जो कि किसी को समझ ही नहीं आए। कोई साइंस का बच्चा अगर ये वीडियो देख रहा है तो उसको समझ नहीं आए। बहुत सिंपल सी बा, बात है। डिमांड, सिंपल सी बात है भैया। डिमांड क्या होती है? जो हम लोग गुड्स की डिमांड करते हैं वही चीज है ना भैया डिमांड। मान लो मुझे एक पेन चाहिए, ये मार्कर चाहिए मुझे, तो मैंने इसकी डिमांड करी, मुझे इसकी डिमांड है, सिंपल। सप्लाई, सप्लाई मतलब जो सामने वाला रिटेलर है या जो भी सप्लायर है वो मुझे दे रहा है, वो है सप्लाई। सिंपल सी बात है। तो ये डिमांड और सप्लाई। अब इकोनॉमी कब खुश होगी भैया? इकोनॉमी तभी खुश होगी, कब खुश होगी? तभी खुश होगी जब जो कंज्यूमर है वो डिमांड भी एक कर रहा है और जो सप्लायर है वो सप्लाई भी सेम कर रहा है। कैसे? मान लो एक सप्लायर ने चार सौ गुड्स बनाए, ठीक, चार सौ गुड्स बनाए। अब हम सब कंज्यूमर, ये एक की बात नहीं हो रही है भैया, सबकी बात हो रही है। तो इसके आगे एक वर्ड भी लग जाता है जिसको हम बोलते हैं एग्रीगेट। एग्रीगेट मतलब सबकी बात, और इसको भी एग्रीगेट, एग्रीगेट डिमांड मतलब एक प्रोड्यूसर अगर चार सौ डब्बे बना रहा है या चार सौ गुड्स बना रहा है, तो जो हम कस्टमर है, जो हम कंज्यूमर है, वो ही क्या करें, सेम चार सौ गुड्स कर लें, वही सेम चार सौ गुड्स हमारी डिमांड है, ऐसा तभी इकोनॉमी खुश होगी। ऐसा नहीं सप्लाई हो रही है पांच सौ गुड्स की, हम डिमांड ही कर रहे हैं सिर्फ चार सौ की, हमारी डिमांड ही नहीं, तो वो सौ गुड्स कुछ काम के नहीं है, फेंके हुए है, कुछ काम के नहीं है। अगर हम डिमांड ज्यादा कर रहे हैं, मान लो छह सौ गुड्स की डिमांड कर रहे हैं और सप्लायर बना ही चार सौ रहा है, तो भी कोई काम की सिचुएशन नहीं, वो भी खराब है इकोनॉमी के लिए। तो इकोनॉमी क्या कहती है, जब दोनों सेम होंगे ना, या जब दोनों इक्वल होंगे ना, डिमांड और सप्लाई, एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई, तभी एक इकोनॉमी को फायदा है, एक इकोनॉमी खुश रह सकती है। ठीक है, ये बेसिक आपको ट्वेल्थ में पढ़ाया जाता है एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई में। एक पूरा बड़ा सा चैप्टर है, डेढ़ सौ दो सौ पन्नों का, A D S नाम का चैप्टर। तो ये बेसिक है कि इकोनॉमी कब खुश हो सकती है। ठीक है, अब आप आते हैं वापस ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन पे। ये आपको समझाई इसलिए कि आपको आगे दिक्कत नहीं हो। अब देखो, ये जो ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन था ना बच्चों, जो ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन, दी लगा देते हैं और थोड़ा रिस्पेक्टफुल लगेगा, great the great economic depression. आपने देखा इससे क्या हुआ, इनकम कम हो गई लोगों की, सेव ज्यादा करने लग गए, बिजनेस तो बचे ही नहीं, शट डाउन हो गए, फैक्ट्रीज का इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन ही कम होने लग गया, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई, पॉवर्टी बढ़ गई, ये सब हो रहा था ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन के कारण। अब एक टर्म भी आपको यहाँ समझा देते हैं, प्रोडक्शन। जिन्होंने अभी तक नाइन स्टार्ट नहीं करी है तो उनके लिए टर्म नहीं है, बाकी जो भी कर चुके हैं तो उनको पता है। प्रोडक्शन का मतलब होता है कुछ भी प्रोड्यूस करना। प्रोड्यूस कैसे करते हैं? सामान को प्रोड्यूस करना। इसके लिए बेसिक चार चीजें लगती है, लैंड, लेबर, कैपिटल और ह्यूमन कैपिटल। चार चीजों की जरूरत होती है, तो वही प्रोडक्शन होता है, किसी भी चीज को प्रोड्यूस करना। ये भी प्रोडक्शन है, फोन भी प्रोडक्शन है, सब प्रोडक्शन जो भी आप आज यूज कर रहे हैं वो भी प्रोडक्शन है।
तो ग्रेट इकोनॉमिक depression में ये तो हो गया कि लोगों के इनकम खत्म हो गई। अब देखो बच्चों, Keynes साहब का क्या कहना था। प्रेसिडेंट जो इस समय पे यूएसए के थे, यूएसए की हालत ऐसी हो गई, तो यूएसए ने Keynes भाई साहब को अप्रोच किया। हालत इनकी बहुत खराब, प्रेसिडेंट, और इन्होंने भाई साहब Keynes को बुलाया। क्यों बुलाया? कि आप भैया हालत सही करो। और Keynes कौन था? बहुत बड़ा इकोनॉमिस्ट था, बहुत बड़ा अर्थव्यवस्थक आदमी था, तो इसको बुलाया। तो इन्होंने पूरी सिचुएशन समझाई। तो Keynes साहब ने बहुत सिंपल सा आ, बताया चीजें। पहले तो ये सिचुएशन देख लीजिए क्या होती है। ये सिचुएशन ये है कि जो सप्लायर है, अब लोग डिमांड तो कर ही नहीं रहे, लोगों के पास पैसा ही नहीं है तो क्या खरीदेंगे बेचारे, क्या खरीदोगे? आपके पास पैसे नहीं है तो आप क्या से मोमोज और नूडल्स खाओगे, आप ही बताओ। पर तो मतलब इस सिचुएशन में ये हो रहा था कि जो प्रोडक्शन है सप्लायर का वो तो ज्यादा है, वो तो पड़ा है उसके पास। मतलब मैं बोलूं तो चार सौ डब्बे सप्लायर ने बना के रखे, सप्लाई है, और हम सिर्फ दो सौ की डिमांड कर रहे हैं। यही सिचुएशन है, क्योंकि हम डिमांड कम कर रहे हैं, पैसा ही नहीं है तो डिमांड कैसे करेंगे। और फालतू का दो सौ का स्टॉक एक्सेस में पड़ा, दो सौ एक्सेस है, ठीक है, दो सौ एक्सेस है। हुआ क्या, Keynes साहब जब आए प्रेसिडेंट के सामने, पूरी सिचुएशन बताई भैया प्रेसिडेंट ने, यार ये ये चीजें हो रही है, ये लोगों के हाल है। Keynes साहब ने सिंपल सा आंसर दिया। क्या बोला? सिंपल सा आंसर, जो भी एक्सेस पड़ा है, जो भी फोकट का सामान पड़ा है, प्रोडक्शन पहले से ही पड़ा हुआ है, करीबन इसके मेरे को एग्जैक्ट नंबर तो नहीं पता है, पर I think दो सौ करोड़ का शायद तक, एग्जैक्ट नंबर नहीं पता है, पर इसी के आसपास था। दो सौ करोड़, जो कि बहुत बड़ा अमाउंट होता है उस समय पे। इस समय पे तो मेरे को लगता है कम ही हो गया, उस समय बहुत ज्यादा। तो ये दो सौ करोड़ का प्रोडक्शन, दो सौ करोड़ का प्रोडक्शन, Keynes साहब ने बोला प्रेसिडेंट साहब ये दो सौ करोड़ का प्रोडक्शन समुद्र में बहा दो। क्या कर दो? समुद्र में बहा दो, ये कहना चाह रहा था। अब इसके पीछे भी रीजन, सम, उसने बोला क्या, समुद्र में बहाना, गरीबों को मत देना, फ्री में भी मत देना, कुछ भी नहीं, फ्री में भी मत देना, बहाना है तुमको ये, फ्री में भी दिया तो भी तुम्हारी इकोनॉमी वापस नहीं आ पाएगी, वापस वैसे के वैसे डिप्रेस पड़े रहोगे। बोला क्या, फेंक दो और गरीबों को भी मत देना, समुद्र में बहा के आओ, ये करो। प्रेसिडेंट साहब तो पहले तो घनचक्कर हो गए, बोले भाई क्या क्या बोल रही है ये, नहीं कैसे हो सकता है कि इतना सारा प्रोडक्शन जो हमने बनाया वो फेंक दे, पूरी मेहनत गई, पैसों का तो अलग नुकसान, तो ये कैसे हुआ? Keynes साहब ने समझाया कि यार फेंकने से होगा क्या। देखो अब ये जो प्रोडक्शन फेंका, अब सप्लायर के पास कुछ ही बचा नहीं है, सप्लायर के पास जीरो है, इसके पास भी हम मान लेते हैं जीरो है। पहले तो प्रोडक्शन बचा था ना दो सौ करोड़ का, पहले बचा हुआ था, एक्सेस में था, अब नहीं है क्योंकि अब फेंक के आ गया वो, मान के चल लीजिए फेंक के आए। तो keynes ने भाई प्रेसिडेंट को बोला, जब तुम ये दो सौ करोड़ का प्रोडक्शन फेंकोगे ना तो होगा क्या? अब सप्लायर क्या करेगा, उसे नया प्रोडक्शन बनाना पड़ेगा, नए गुड्स बनाने पड़ेंगे, नए प्रोडक्ट्स बनाने पड़ेंगे। सिंपल सी बात है ना। अब वापस से पैसा कमाना है सप्लायर को, तो उसको नई चीजें बनानी पड़ेगी, नया प्रोडक्शन करना पड़ेगा। तो वही चाह रहा था, नए प्रोडक्शन के लिए लगेगी चीजें, चलो वो भी लेके आ गया चीजें, सामान आ गया, रॉ मटेरियल आ गया, मनी आ गई। पर एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर प्रोडक्शन के लिए, किसी को पता हो तो कमेंट बॉक्स में आंसर, लेबर। ये फैक्टर भैया, अगर मजदूर ही नहीं होगा, वर्कर ही नहीं होगा, तो आप प्रोडक्शन करोगे कैसे, सामान बनाएंगे कैसे अपन? तो वही बोला keynes साहब ने, जब आप ये प्रोडक्शन फेंक के आओगे ना, फेंक गया मान लो, सप्लायर नया बनाने चला, बना रहा वो नया, नए के लिए चाहिए लेबर, नए के लिए चाहिए लेबर, नहीं नए के लिए चाहिए लेबर, नए के लिए चाहिए लेबर। लेबर को कहां से अप्रोच करेगा भैया? ये जो डिमांड करने वाले लोग हैं यही तो लेबर देते हैं इनको, और कौन देगा लेबर? तो हुआ क्या, तो ये लेबर इनको मिल गया। अब यहां से लोग काम करने आते चले, आओ आओ आओ, फिर नया प्रोडक्शन बना, वापस से बन रहा है नया प्रोडक्शन, तो ये लेबर ने काम कर दिया। अब इससे इकोनॉमी कैसे रिवाइव कर सकती है? जब नया प्रोडक्शन बना होगा ना, तो लेबर को क्या हम मुफ्त में रख देंगे? उसे कुछ सैलरी देनी पड़ेगी, उसे कुछ वेजेस देने पड़ेंगे, आमदनी तो देनी पड़ेगी, फ्री में तो कोई काम करता नहीं आजकल। तो वही है कि इसको जब हम पैसा देंगे ना लेबर को, जब इसको हम पैसा देंगे लेबर को, तो होगा क्या, इसके हाथ में पैसा आ गया। डिप्रेशन के टाइम पैसा ही तो नहीं था, समझे? तो ये जब पैसा आया, पैसा जेब में लेके आया, तो क्या करेगा, खर्चा करेगा ना प्रोडक्शन के ऊपर, डब्बे खरीदेगा, गुड्स खरीदेगा ना। तो यही तो कहना था keynes साहब का। समराइज करते हैं आखिरी पे, जब ये दो सौ करोड़ का प्रोडक्शन हट गया, पूरा प्रोडक्शन गया, तो नए प्रोडक्शन के लिए लेबर चाहिए। लेबर कहां से लेंगे? इधर से, हाउस होल्ड सेक्टर से। हाउस होल्ड मतलब जो अपन लोग हैं, वहां से लिया, वहां से लेबर लिया, तो उनको वेजेस देनी पड़ेगी, इनको सैलरी देनी पड़ेगी। यही सैलरी ये अपने प्रोडक्शन पे खर्चा कर लेंगे, तो फायदा कैसा, सप्लायर का भी फायदा और प्रोड्यूसर, कंज्यूमर सबका फायदा, तो इकोनॉमी भी खुश। तो यही तो समझा रहे थे keynes साहब। keynes साहब ने बाकायदा ये किया, तो ये इन्होंने अपनाया प्रेसिडेंट साहब ने, कायदे से दो सौ करोड़ का सामान समुद्र में बहा के आए थे वो लोग, प्रोडक्शन हटा, ठीक है। तो ये एक पूरी स्टोरी थी जिससे कि एक इकोनॉमी कैसे वापस रिवाइव कर सकती है, इकोनॉमी पूरी कैसे रिवाइव कर सकती है। इसलिए Keynes साहब को आज के मॉडर्न मैक्रो इकोनॉमिक्स का मॉडर्न मैक्रो इकोनॉमिक्स का देवता कहते हैं। इनकी एक थ्योरी है general theory of employment, general theory of income and employment, जो कि बहुत फेमस है, कभी आप पढ़ना विकिपीडिया पे उसको। ये बेसिक थ्योरी थी Keynes साहब की, keynes theory हम इसे बोलते हैं, और हम इसको ट्वेल्थ क्लास में और हायर स्टैंडर्ड पे पढ़ते हैं कि कैसे काम करती है एग्रीगेट डिमांड, डिमांड सप्लाई, ये आपको नाइन से ही पढ़ाना चालू कर दिया जाता है। तो ये बेसिक कहानी, मेरा उद्देश्य यह था कि आपको पूरी कहानी समझाए समझाई जाए, इकोनॉमी की बेसिक चीजों के बारे में पता चल जाए, डिमांड, सप्लाई, प्रोडक्शन, और ये कैसे चीजों को रिवाइव किया जाता है। तो thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो मेरे Instagram पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, यूट्यूब पे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। Thank you for watching this video.